अरे तुम्हें कोई और काम नहीं है क्या? अब जाओ यहाँ से। महिमा, तेरी ननद तो कमाल है यार, देखना कितनी सुंदर मेहंदी लगाई है इसने। अब इन सबको भी कामिनी से ही मेहंदी लगवानी है तो लगवा देना। हाँ हाँ क्यों नहीं, घर में इतने सारे काम पड़े हैं और ये महारानी बस यहीं बैठकर टाइम पास करती रहे। कामिनी। हाँ भाभी। भाभी की बच्ची, फौरन उठ यहाँ से और रसोई में जाकर बर्तन धो, एक बर्तन नहीं है खाना परोसने को। ठीक है भाभी, बस ये हाथ। तुझे सुनाई नहीं दिया? फौरन उठ यहाँ से। महिमा कामिनी के बड़े भाई की पत्नी थी और ये फंक्शन उसके छोटे भाई राहुल की शादी का था। राहुल की शादी जिस लड़की से होने जा रही थी उसका नाम माधुरी था। माधुरी एक पढ़ी लिखी और बहुत पैसे वाले घर से थी। कामिनी दोनों भाइयों से छोटी थी। एक हादसे में कामिनी के माता पिता गुजर गए थे और परिवार में बस ये दो भाई और उनकी छोटी बहन कामिनी ही रह गए। बड़े भाई रोहन की शादी महिमा से हुई। महिमा बहुत गोरी थी पर दिल की उतनी ही काली, जबकि कामिनी का रंग जरूर काला था लेकिन मन की बहुत साफ और स्वभाव से बहुत ही सीधी थी, जिसका फायदा महिमा खूब उठाती थी। वो कामिनी से एक नौकर की तरह घर का सारा काम करवाती थी और कभी सीधे मुंह बात तक नहीं करती थी, और कामिनी ये सब चुपचाप सह रही थी। और फिर, मुबारक हो महिमा, अब तो तुम जेठानी बनने जा रही हो। हाँ, पता नहीं कैसी देवरानी मिलेगी, देवर जी ने खुद पसंद की है। हम्म, सुना है नई बहू बहुत गोरी है, तुमसे भी ज्यादा गोरी है क्या? महिमा ने उस औरत के सवाल का कोई जवाब तो नहीं दिया, लेकिन अंदर ही अंदर उसे भी इस बात की चिंता खाए जा रही थी। असल में महिमा का मायका भी अच्छा खासा अमीर था और इस बात का घमंड उसे हमेशा से ही था। कामिनी के काले रंग की वजह से वो हमेशा उसका मजाक उड़ाती थी और उसे दबा कर रखती थी, लेकिन अब नई देवरानी को लेकर उसके अंदर असमंजस था। दूसरी तरफ कामिनी को अपनी नई भाभी से काफी उम्मीदें थी। शादी का फंक्शन अच्छे से निपट गया और फिर, छोटी भाभी गुड मॉर्निंग। अरे कामिनी, तुम क्यों चाय बनाकर लाई? मैं बना देती ना। नहीं नहीं भाभी, रोज सुबह चाय तो मैं ही बनाती हूँ सबके लिए, एकदम स्पेशल वाली, आप पीकर देखिए ना। हम्म, सच में बहुत ही अच्छी चाय है। अब और खाना, खाना कौन बनाता है रोज? मैं ही बनाती हूँ, नाश्ता, लंच और फिर डिनर। तो अब आप भी जल्दी से तैयार हो जाइए शेफ कामिनी के हाथों का खाना खाने के लिए। अच्छा ठीक है। अ, वैसे बड़ी भाभी वो कुछ नहीं बनाती? मेरा मतलब है खाना वगैरह। अब अ, बनाती है ना कभी कभी जब उन्हें मेरे हाथ का कुछ पसंद नहीं आता। कामिनी और माधुरी बात कर ही रहे थे कि तभी महिमा कमरे के बाहर से ही जोर से चिल्लाई, अरे ओ कामिनी, कहाँ मर गई? मेरी चाय कहाँ है? छोटी भाभी मुझे जाना होगा, बड़ी भाभी उठ गई हैं, अब मैं उन्हें चाय देकर आती हूँ। इतना कहकर कामिनी हड़बड़ाहट में वहां से चली गई और ये सब देखकर माधुरी को अच्छा नहीं लगा।
खासकर कामिनी से महिमा का बात करने का तरीका उसे बहुत ही खराब लगा। हालांकि वो उस वक्त चुप ही रही क्योंकि अभी वो खुद घर में नहीं थी, लेकिन वक्त के साथ उसे सब कुछ समझ आ गया कि महिमा एक नंबर की घमंडी और धौंस जमाने वाली औरत थी। और फिर एक बात बताओ कामिनी, ये बड़ी भाभी शुरू से ही ऐसी है क्या? म, म, मतलब पहले तो किसी से बात ही नहीं करती और जब भी मुंह खोलती है तो बस जहर ही उगलती है। अब हाँ, वो थोड़ी ऐसी ही है। वो तुमसे इतना काम कराती हैं, तुम्हें सारा दिन इतना कुछ सुनाती हैं, तुम पलट कर कुछ कहती क्यों नहीं हो? भाभी, मेरे मम्मी पापा नहीं है ना, और भैया लोग भी अपने काम में ही बिजी रहते हैं। शादी के लिए जो भी लड़का मुझे देखने आता है वो मेरा रंग देखकर मेरे मुंह पर ही मना कर देता है। तो एक तरह से मैं बोझ ही तो बनी हुई हूँ सब पर। तो अगर बड़ी भाभी कुछ बोल भी देती है तो। <laughs> इतना कहकर कामिनी चुप हो गई और माधुरी सारी बात समझ गई। फिर उसने कुछ सोचकर कामिनी से कहा, अ, कामिनी, वैसे तुम्हारी हॉबीज क्या है? <laughs> भाभी, मुझे ना मेकअप करना, मेहंदी लगाना और हेयर स्टाइल बनाना, ये सब बहुत ही अच्छा लगता है। अरे वाह, तो तुम ब्यूटिशियन का कोर्स क्यों नहीं करती? करना तो चाहती हूँ पर भाभी उसमें बहुत खर्चा होगा और फिर घर के सारे काम ये कौन करेगा? अरे मेरी ननद रानी, तुम चिंता क्यों करती हो? तुम्हारी भाभी है ना, मेरे पास तुम्हारी हर मुश्किल का हल है। माधुरी की ये बात सुनकर कामिनी बहुत खुश हो गई। अब ये दोनों हमेशा साथ रहती और सारा दिन बातें करती और ये बात महिमा को बिल्कुल पसंद नहीं आ रही। माधुरी ने अपने खर्च पर शहर के एक बड़े सैलून ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में कामिनी का एडमिशन करा दिया और फिर, भाभी आई लव यू, आप कितनी अच्छी हो। आई लव यू टू ननद रानी। बस पूरी मेहनत से काम सीखो, फिर अपना पार्लर खोलना। और हाँ, मैं जब तुम्हारे पार्लर में आऊं तो मुझसे पैसे मत लेना, ठीक है ना? <laughs> अरे भाभी, आपको तो हमेशा मैं ही सजाऊंगी, खुद अपने हाथों से। <laughs> इस बात पर दोनों हंसने लगी। शाम को कामिनी ने एडमिशन वाली बात अपने भाइयों को बताई तो वो ना तो खुश हुए और ना ही इस बात का उन्होंने कोई विरोध किया। लेकिन महिमा फौरन भड़क उठी, अच्छा ये हर रोज तफरी मारेगी तो घर का सारा काम कौन करेगा? भाभी आप चिंता मत करिए, मैंने एक हाउसमेट का इंतजाम कर दिया है, वो कल से आकर सारा काम संभाल लेगी। अच्छा जी, और उसके पैसे वो कौन देगा? वो हम मैनेज कर लेंगे भाभी। ठीक है भाई, अब तो घर के सारे फैसले मुझसे बिना पूछे ही होने लगे हैं। सही है। इतना कहकर महिमा वहां से उठकर चली गई, लेकिन घर के सभी लोग उसका नेचर जानते थे। दोनों भाइयों ने कामिनी को ब्यूटिशियन का कोर्स करने की इजाजत दे दी और यहाँ से कामिनी के लिए सब कुछ बदलने लगा। पता है भाभी, आज सैलो में ना मेहंदी लगाना सिखाया। पता है मेरे बनाए डिजाइन की सबने तारीफ की। सच में भाभी, अब तो चाहे मेरी शादी ना भी हो तो भी मैं बहुत खुश हूँ। अरे पर क्यों नहीं होगी तुम्हारी शादी?
ऐसा क्यों बोल रही हो? अरे भाभी, हर कोई आप जैसा नहीं होता ना। सबके लिए लड़की का रंग बस गोरा ही होना चाहिए। मुझ जैसी काली लड़की को देखकर तो सबका मूड ही खराब हो जाता है। नहीं कामिनी, ऐसा नहीं है। रंग से ज़्यादा इंसान के गुण मायने रखते हैं। और तुम देखना, एक दिन तुम्हें ज़रूर कोई ऐसा मिलेगा जो तुम्हारे गुणों को पहचान कर तुमसे बहुत प्यार करेगा और डोली में बिठाकर अपने साथ साथ समंदर पार ले जाएगा। माधुरी की यही बातें कामिनी को आत्मविश्वास से भर देती थी। वो पूरी मेहनत से अपना कोर्स कर रही थी। फिर एक दिन सैलो जाते वक्त रास्ते में कामिनी ने देखा कि एक कार सड़क हादसे का शिकार हो गई है और उसमें भयंकर आग लगी हुई है। उस कार के अंदर एक बुढ़िया मदद के लिए पुकार रही थी, लेकिन वहाँ मौजूद लोगों में से किसी में भी आग की लपटों के बीच जाने की हिम्मत नहीं थी। तब कामिनी ने हाथ में एक कपड़ा लेकर बहुत ध्यान से कार का जलता हुआ दरवाज़ा खोला और उसमें से बूढ़ी महिला को बाहर निकाल लिया। उस महिला की हालत काफ़ी खराब थी। कामिनी ने फ़ौरन एक ऑटो बुक किया और महिला को लेकर अस्पताल पहुँची। रास्ते में वो महिला को हिम्मत बंधाती रही और उनके घावों को साफ़ भी करती रही। फिर अस्पताल में।
चिंता मत कीजिए, माइनर बर्न है, मैं इन्हें देख लेता हूँ, तब तक आप काउंटर पर।
पर मेरे पास पैसे नहीं है डॉक्टर। जैसे ही कामिनी ने ये बात कही, उस घायल महिला ने फ़ौरन अपने पर्स में से एक कार्ड निकालकर कामिनी को दिया और कहा, बेटी, ये लो, इसमें मेरे पोते का नंबर है, उसे फ़ोन करके बुला लो। उस कार्ड पर एक नाम लिखा हुआ था राज सिंघानिया, जिस पर कामिनी ने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, बल्कि उसमें लिखे नंबर पर फ़ौरन फ़ोन मिलाया। और फिर कुछ ही देर में एक लंबी सी गाड़ी अस्पताल के बाहर आकर रुकी और उसके अंदर से एक हैंडसम लड़का बाहर निकला। वो भागकर अपनी दादी के पास गया। फिर सब कुछ जानने के बाद उसने कामिनी से कहा,
मैं किन शब्दों में आपका शुक्रिया अदा करूँ?
नहीं नहीं, उसकी कोई ज़रूरत नहीं। आप बस अपनी दादी का ख्याल रखिए।
आपको पता है, मेरी दादी मेरे लिए लड़की देखने जा रही थी। उन्होंने मुझसे भी साथ चलने को कहा था। अगर मैं उनके साथ चल पड़ता तो शायद ये हादसा नहीं होता।
अरे हाँ अब वो लड़की तो मैं देख नहीं पाई, लेकिन बेटा, ये ये गुड़िया मुझे बहुत अच्छी लगी। अब तेरा क्या ख्याल है? हैं बेटा, ये बिल्कुल वैसी ही है जैसी तुझे चाहिए, सीधी साधी, लेकिन बहुत ही गुणी और समझदार। दादी की बात सुनकर राज ने कामिनी की तरफ़ ध्यान से देखा और फिर उसने धीरे से कामिनी से कहा,
अब मेरा ख्याल तो बहुत नेक है, लेकिन आप, आपका क्या ख्याल है?
राज की बात सुनकर कामिनी को माधुरी की बात याद आ गई, जो आज उसके सामने सच साबित हो रही थी। राज सिंघानिया वही लड़का था जो कामिनी की काली सूरत को नहीं, बल्कि उसकी खूबसूरत सीरत को देख रहा था और उससे शादी भी करना चाहता था। पहली बार कामिनी को किसी ने सामने से इस तरह का सवाल पूछा था, जिसका जवाब देने में कामिनी हिचकिचा तो रही थी, लेकिन उसके शर्माते चेहरे ने उसका जवाब साफ़ साफ़ बता दिया।
मम्मी, ये कुकर तो बहुत बढ़िया है, इसमें पुलाव कितना खिला खिला बनाया है महिमा भाभी ने। माँ, मुझे भी ऐसा ही कुकर लेना है, इस दिवाली आप मुझे उपहार में ऐसा ही कुकर देना। हाँ हाँ ले लेना, तो महिमा के साथ आज शाम को ही जाकर ऐसा कुकर ले आना। माँ, एक काम करो, भाभी का कुकर तो पांच लीटर का है ना, आप मेरे लिए आठ लीटर वाला मंगा देना।
सपना बेटा, तुम्हारे दहेज में हमने तीन लीटर, पांच लीटर और आठ लीटर के कुकर दिए तो थे, अभी तो वो नए होंगे।
अरे तो क्या हो गया, और एक खरीद भी देंगे तो हमारी इकलौती बेटी है। सपना का स्वभाव लालची था, अपने पास चीज होते हुए भी मन ना भरने वाली बात, इसीलिए वो जब देखो मायके आकर कोई ना कोई डिमांड कर ही देती थी। पर महिमा का स्वभाव बहुत ही मिलनसार था, वो बात को संभालना जानती थी। रहने दो माँ, कोई जरूरत नहीं है, पापा तो सोचते हैं मैं लालची हूँ, पर मुझे किसी चीज का कोई लालच नहीं है। मैं तो अपना घर समझकर चीजें मांग लेती हूँ, वरना मेरे ससुराल में भी कोई कमी नहीं है। सपना दीदी, मुझे मम्मी ने दो कुकर दिए थे, आठ लीटर वाला मैंने यूज नहीं किया, वो आप ले लो। हाँ ये ठीक रहेगा। ठीक है भाभी, अगर आप इतना कह रही हो तो मैं वही कुकर ले जाती हूँ। इस तरह कई बार सपना कुछ न कुछ मांगती रहती थी। ऐसे ही एक दिन, क्या <laughs> मैं मैं नानी बनने वाली हूँ? तू सच कह रही है? हाँ माँ, कल ही डॉक्टर को दिखाया था, मैं प्रेग्नेंट हूँ। चल अच्छा, तेरी सास तो बहुत खुश होगी। हाँ माँ, वो तो मेरी गोद भराई का फंक्शन भी कह रही है, बहुत धूमधाम से करेंगी। माँ अभी से तैयारी शुरू कर दो फिर, गोद भराई के फंक्शन में क्या क्या दोगी तुम मुझे? देख लो, यहाँ सारी बिरादरी है। अरे तू चिंता मत कर, मैं तेरे पापा और विकास के साथ बैठकर सारी लिस्ट बना लूंगी। सपना की प्रेगनेंसी की खबर सुनकर घर में सब बहुत खुश थे, पर सपना का लालच यहाँ भी रुकने वाला नहीं था। एक दिन जब वो अपने मायके गई, क्या हुआ सपना, तू परेशान क्यों है? तू तो आज डॉक्टर के पास जा रही थी ना? जाना तो था मम्मी, पर गाड़ी में तो टाइम लगता है, और वैसे भी डॉक्टर का क्लिनिक गलियों में जाकर है तो गाड़ी अंदर नहीं जा सकती थी। बाइक ले जाने लगे तो बाइक खराब हो गई। मुकेश की बाइक बहुत पुरानी हो गई है और हाथ में इतने पैसे नहीं है कि मुकेश नई बाइक ले सके। और आपको पता ही है, वैसे भी अभी बच्चा होगा तो बहुत खर्चे होंगे। रिक्शे पर जाने से सासू माँ ने मना कर दिया कि गड्ढों में मुझे ठोकर लगेगी, इसीलिए आज की अपॉइंटमेंट कैंसिल कर दी। अब मैं पापा से तो कह नहीं सकती कि इनके लिए नई बाइक ले लो, पर तुम्हें तो कह सकती हूँ। तुम एक बार पापा से बात करके देखो ना, अगर वो मुकेश को एक नई बाइक खरीद कर दे दें। अरे कैसे नहीं खरीद कर देंगे, अब अपनी बेटी को परेशानी की हालत में थोड़ी देख सकते हैं। तू चिंता मत कर, मैं तेरे पापा को बोल दूंगी। सपना अपनी गोद भराई के फंक्शन को लेकर कुछ ज्यादा ही उत्साहित हो रही थी। वो बार बार कोई ना कोई डिमांड करने के लिए अपनी माँ को फोन मिला देती थी। माँ, फंक्शन में तुम सब टाइम पर पहुंच जाना। पता है आज क्या हुआ? क्या हुआ? तू ठीक तो है ना? हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सुनो तो, ऐसे ही आज मैं जब सासू माँ के साथ बैठी थी, मुझे तो लगता है सासू माँ कहीं ना कहीं मुझे ही सुना रही थी कि उन्होंने ननद जी की गोद भराई फंक्शन में सोने का सेट चढ़ाया था। एक काम करो ना, विकास भैया के साथ जाकर किसी सुनार की दुकान से अच्छा सा सोने का सेट अगर मिल जाए तो। विकास आ जाए शाम को दुकान से, फिर उससे बात करती हूँ।
सपना ने अपनी गोद भराई के फ़ंक्शन में सोने का सेट, बाइक और ना जाने क्या क्या डिमांड रख दी थी। बेटी थी तो मना करते भी नहीं बनता था, पर एक सुबह जब विकास सोकर उठा,
आ, जी शर्मा अंकल नमस्ते। क्या? क्या हुआ विकास बेटा? तुम परेशान क्यों हो गए? पापा शर्मा अंकल का फ़ोन आया है। हमारी दुकान का शटर खुला हुआ है। हमारी दुकान में चोरी हुई है।
सब लोग दुकान पर पहुँचते हैं।
गल्ले में से रुपए गायब है पापा। बाकी किसी भी सामान को हाथ नहीं लगाया गया है। ये काम ज़रूर किसी दुकान के नौकर का ही है जो इस बारे में जानता था कि गल्ले में रुपए रखे हुए हैं। दुकान पर आज सारे नौकर आए हैं पर चंदू गायब है। कल रात को ही उसने फ़ोन किया था कि वो अपने गाँव जा रहा है। इसका मतलब इसका मतलब उसने रात को चोरी की और सुबह यहाँ से भाग गया। पापा अगर आप कहो तो पुलिस को एक बार खबर कर देते हैं।
नहीं बेटा, पुलिस को खबर मत कर, इस बात को यहीं दबा दे। वैसे भी सपना की डिलीवरी का पूरा टाइम चल रहा है, उनके घर में फ़ंक्शन है, और अगर हमारे घर में इस तरह से चोरी के बारे में उन्हें पता चलेगा तो उनके रंग में भंग डल जाएगा। अच्छा नहीं लगता। अब जो नुकसान होना था हो गया, आगे से ध्यान रखना।
अब क्या करेंगे? तुमने जो बाइक और बाकी सामान बोला था हमने सोचा था उन्हीं रुपयों से सब कुछ हो जाना था पर अब हाथ पैर कहाँ मारे? किसके आगे जाकर रोएँ? तुम सपना को कुछ बताने के लिए भी मना कर रही हो। पापा घर चलते हैं फिर बात करते हैं।
सब लोग घर पहुँचते हैं। महिमा सारी परेशानी देख रही थी। वो अपने सास ससुर के पास गई और एक बॉक्स उनके हाथ में देने लगी।
महिमा बेटी ये क्या है?
पापा जी, ये मेरी शादी के जेवर हैं। अभी आप इन्हें बेचकर सपना दीदी की गोद भराई के लिए सामान ला सकते हो। और वैसे भी मैं इतने भारी जेवर नहीं पहनती हूँ। अगर कुछ चाहिए होगा मुझे तो मैं बाद में ले लूँगी। अभी हमें ननद जी की गोद भराई फ़ंक्शन के लिए ज़रूरत है। प्लीज़ आप मना मत कीजिएगा। महिमा की बात सुनकर उसके सास ससुर की आँखों में आँसू आ जाते हैं, पर उन्हें पता नहीं था कि दरवाजे पर उनका दामाद यानी सपना का पति ये सब बातें सुन चुका है। वो वहीं से वापस लौट जाता है और जाकर सपना को सारी बात बताता है। माँ, पापा, भैया, भाभी मेरे लिए इतना सोचते हैं और मैं, मैंने तो कभी इस बारे में सोचा ही नहीं कि उन्हें मेरे कारण कितनी परेशानी होती होगी। आज उनकी दुकान में चोरी हो गई, फिर भी मेरे बारे में ही सोच रहे हैं। मैं तो उनकी बेटी हूँ, मुझे समझना चाहिए था। मैं कितना लालच कर रही थी। मैं सचमुच कितनी लालची हूँ ना मुकेश। तुमने आज ये सच्चाई बताकर मेरे हाथों से कितनी बड़ी गलती होने से रुकवा दी। मेरे कारण महिमा भाभी के जेवर चले जाते। अपनों का तो आशीर्वाद ही कीमती गहनों और चीज़ों के समान होता है। सपना बहू, तुम चिंता मत करो, तुम्हारी भाभी के गहने नहीं बिकेंगे। हम भी एक बेटी के माता पिता हैं, हम जानते हैं बेटी के लिए फ़र्ज़ निभाना क्या होता है। तुम हमारी बहू नहीं बेटी हो, इसलिए तुम्हारी परेशानी हमारी परेशानी है।
सपना माँ पापा से फ़ोन पर बात कर लो।
सपना अपने माँ और पापा दोनों से फ़ोन पर बात करती है। उसके बाद सब लोग गोद भराई के फ़ंक्शन में पहुँचते हैं। महिमा भाभी, आप बहुत अच्छी हो। आप एक बहू होकर भी मेरे माँ पापा के लिए बेटी समान हो और मैं एक बेटी होकर भी अपने माता पिता को नहीं समझ पाई। I am sorry भाभी। माँ पापा भैया, आप सब मेरे कारण कितना परेशान हुए। सपना, तू इतना मत सोच। अभी तो इस हालत में नहीं है। चल बैठ, मैं तेरी नज़र उतारती हूँ मेरी बच्ची।
सब लोग धूमधाम से सपना की गोद भराई का फ़ंक्शन अटेंड करते हैं। सपना के चेहरे पर खुशी देखकर सबके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है।